नवस्कार दूस्तों आप देख रहे हैं आर्टी एनुट आज हम बात करेंगे अभी की बड़ी कबर की बारे में अभी की बड़ी कबर उत्तर प्रजीस प्रामरी सिछक भरती 2021 को लेकर है प्रामरी सिछक भरती के इंतजार में लाखो प्रत्योगी चात बैठे वी है जो UPTED क्वालिफाई हैं उनको भी उमीद है जो UPTED क्वालिफाई नहीं उनको भी उमीद है कुछ का कहना है कि भरती पहले आएगी सिठ्षक भरती आएगी या नहीं आएगी आएगी तो आएगी कब मैं आप सब्सक्राइब को बताना चाहता हूं कि उत्तर प्रजेस में प्रामरी सिठ्षक भरती की त्यारी करने वाले प्रतियोगी छात्र को जटका लग सकता है कैसे लग सकता है इसके समझ वीडियो में जा उन्होंने कहा है कि 69,000 सिच्छक भर्ती कम्पलीट हुई नई सिच्छक भर्ती की मांग आप लोग करने लगे हमारी वार्से पर कई मैसेज आते हैं कि नई सिच्छक भर्ती कब तक निकालेंगे कब तक निकालेंगे नई सिच्छक भर्ती कब तक आएगी तो यह बच्चों का खेल नहीं है अगर हम इसी तब भरतिया करते रहेंगे तो हमें वेतन देना पड़ेगा इसका क्या मतलब है मंत्री जी का कहने का क्या ताज पर है या तो मंत्री जी 24-6-8 महिने भरति को लटकाने का प्रियास कर रहे हो कि 24-6 महिने हम भरति नहीं निकालेंगे 2022 की चुनाओं के मद्देनेजर कार कर रहे हो या बरतमान सरकार की दवारा 2021 में प्रामिस इच्चक भरति का विग्यापन जारी करने का विचार ना हो दो ही बाते हो सकती है या तो 2022 चुनाओं के मद्देनेजर भरति को लटकाने का प्रियास किया जा रहा हो या सरकार चार है कि विग्यापन ही ना जारी हो विग्यापन 2022 चुनाओं की बात जारी हो फिला सरकार का इसमें घाटा है अगर विग्यापन नहीं आएगा क्योंकि सुप्रिम कोट में सरकार ने खुद कहा है कि एक वन हजार प्रस पत खाली है सुप्रिम कोट ने कहा कि सिछा मित्रों को एक आउसर दिया जाए तो सरकार ने कहा आउसर दूँगा भरती निकालूँगा उसमें एक आउसर आउसर दूँगा जब इक्यावन हजार पत खाली है तो सरकार को भरती निकालने में क्या परिशानी है क्या सरकार अपने घर से बेतन देती है जितने पत स्विक्रित है क्या उसका बेतन एलाट नहीं होता है कोई अपने घर से बेतन नहीं देता है तो सरकार की मनसा कैसी है आपको मालूम होगा बेसी सिछा मंत्री के जुबान से सही बात निकल गई कि सरकार इसलिए भरती नहीं करती है जिस से बेतन ना देना पड़े जो सचा ही मैं आपको बता रहा हूँ सवाल है कि भरती आएगी तो आएगी कब अगर 2021 में आती है वैसे तो सरकार अगर भरती नहीं करेगी तो 2022 चुनाओं में सरकार को बहुत बड़ा घाटा होगा तो इस उम्मीद से हम लोग इंतजार कर सकते हैं कि भरती आएगी लेकिन आएगी कब क्या भरती पूरी हो पाएगी तो मैं आप से भी को बताना चाहता हूँ सरकार उसी रजनीत के अंसार कारी कर रही है सरकार ने एडेज जूनेर हाई स्कूल सिछक भरती का विग्यापन जारी करके भरती को लटका दिया है लटकाय किस परकार से आप इसे सुन लिजे मैं आप से को अता दूँ कि एडेज जूनेर हाई स्कूल सिछक भरती का विग्यापन पाचीस फरवणी 2021 को जारी किया जाएगा तीर मार्ज से आबिदन प्रक्रिया सुरू होगी आबिदन प्रक्रिया जादा समय तक नहीं चलेगी लेकिन परिच्छा किसी जो निधारित के गर दी गई है 18 अपरेल 2021 और परड़ाम कब आएगा 18 माई 2021 18 माई 2021 के पहले UPTED की परिच्छा आयोजित नहीं की जाएगी आप इसको नोट कर लेना 18 माई 2021 के पहले UPTED की परिच्छा आयोजित नहीं होगी उसके बाद आयोजित होगी परिच्छा जून के दूसरे पक्वारे या जुलाई माह में आयोजित की जा सकती है अगर बहुत जल्दी किये तो जून माह में अगर सरकार भरती को लटकाना चाती है या माल लेते हैं UPTED का आयोजित जून माह में हो तो परिच्छा आने में कम से कम 25 से 30 दिन लगेंगे इस से कम नहीं लगेंगे तो माल लेते हैं कि परिच्छा जो है जून में एक्जाम हो जाए और परिच्छा जुलाई या अगस्त में आजाए अगर जुलाई में एक्जाम होता है तो परिच्छा अगस्त या सेप्तमबर मा में आएगा तो आप मान लिजिए कि सेप्तमबर अक्टूबर के पहले प्रामिर सिच्छ भरती का विग्यापन जारी नहीं होगा तो या भरती पूरता फसेगी इसमें दो राय नहीं है जो मुझे जानकारी है सरकार इसी के मद्दे निजर कारी कर रही है आप लोग इसको मान लिजिए सरकार भरती को फसाना चाती है सरकार भरती करना नहीं चाती है और बेसिक सिछा मंत्री जी के जुबान से सही बात निकल गई है कि भरती अगर हम करेंगे तो बेतन देना पड़ेगा इसलिए बरतमान सरकार के द्वारा भरती का विग्यापन जारी नहीं किया जा रहा है। पहली काबिनेट की पहली बैठंग में उत्तर पर अजनस सेवा चैन आयोग की भरतियां की जाएंगी। 50,000 पदों पर भरती होगी। सरकार की रणनीत अलग है आपको इसे समझना होगा। अगर हम बात करें दरोगा भरती की दरोगा भरती का विग्यापन नौवंबर माह से आ रहा है। नौवंबर हो गया, दिसंबर हो गया, जनवरी हो गया, फरोरी में हम परवेस कर चुके। बिग्यापर कहीं मार्च में आएगा परिछा अपरेल या जून में होगी परिडाम डेड़ सो दो माह बाद आएगा मतलब की जुलाई या अगस्तमा में आएगा फिसकल होगा भरती फंस जाएगी ज्वाइनिंग नहीं मिलेगी तो इस परकार से 2022 के चुनाओ के मद्दे नि भुसनी चाहिए कि सरकार किस तरह से कारी कर रही है किस रणनीत के तहत कारी कर रही है क्या सरकार आपके हिट के लिए कारी कर रही है या अपने स्वार्थ के लिए कारी कर रही है आपको इसके समझ में जानकारी होना अवश्यक है तो मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ ज बेतन देना पड़ता है उनके जुवान से निकली उन्होंने यह बात नहीं कहीं कि सरकार इसलिए भरती नहीं करती है कि सरकार बेतन देना पड़ता है उन्होंने खुद कहा कि अगर हम इसी तरह भरतिया करते रहेंगे तो बेतन देना पड़ेगा तो जब मंत्री जी खुद क नहीं है क्योंकि 2022 का चुनाओ है जो लोग कहते कि अचार सहीता में भरती प्रकिया चलती रहेगी नहीं आपको एक लौली पाप मिलेगा और कहा जाएगा भाईयों और बहनों जैसे ही मेरी सरकार बनेगी पहली कबिनेट की पहली बैठक में प्रामरी सिछक भरती को पूरा कर जाएगा और जैसे ही सरकार आएगी आपको इसी तरह जहलना पड़ेगा इसमें दो रायने क्योंकि चार सालों में कितनी भरतिया निकाली गई उत्तर पर अजिनाश्रीवाचैन आयोक का हाल देखिए 2020 में एक भी भरती नहीं आई हाँ जो नौक्री पागे होंगे उन 70,000 स उसी चक भरती में वह हमारा वीडियो देखेंगे तुन्हें बुरा लग रहा होगा कि सरकार का विरोज कर रहे हैं मैं सरकार का विरोज नहीं कर रहा हूं अगर सरकार के द्वारा भरती का विज्यापन समय से निकाल कर छे महिने भरती पर किया पूरी कर दी जाए तो इसी चैनल के माध्धिम से मैं सरकार की बढ़ाई करूँगा लेकिन सरकार की जो रनीत है जो सरकार कर रही है और करने का प्रियास कर रही है वही मैं आपको बता रहा हूँ आगे कोई जानकारे मिलेगी इस चैनल के माध्धिम से जी जाएगी इसी परकार की जानकारे के लिए आप हमारे साथ जोड़े रहें जाहिंगे भार दूस्तों नमस्कार